इतना हो सकता है अब गाड़ी के ना मज़राद चेक कर रहा हूँ स्टेबिल्टी टैस्क कैसा है ये इसकी वज़ा से नहीं भाई इस पे इतना फील नहीं होता है अला है ये दिन देखने रह गए इसी मिन्नू है पूरा हो गया है अभी गाड़ी जो है वो 8.4 किलोमेटर का श अब अब चुछ भी आपके काम आता है अगर नहीं प्लेके जाएं तो कुछ भी हो सकता है खैर आदाला से अच्छे कि में इद गए जए अब तुछ बहुते उनमें तो आपके पूरी पूरी थी पीछे वालों में कम थी प्रेशली पे चली गई है तो इंशाला हमने हमने अबरेज मिलती है मैंने इस गाड़ी के बारे में जो सुना हुआ है कि जो हॉंडा है ये अपनी फ्यूर अबरेज की वज़ा से फेमस है सभी है स्पेशली जब आप लांग पे जाते हो तो अभी मैंने फ्यूल टैंक नहीं फूल करवाया जो किनार उड़ वाला हमारे यहा इंदर फ्यूल ओके जी पेट्रॉल मारा फुल हो चुके है उन्तालीस लीटर अभी आया है गाड़ी के अंदर और रात को मैंने दो जार कटलवाया था मुझे नहीं मैंने तो सुना कि इस गाड़ी की जो फ्यूल एवरेज है फ्यूल टैंक है वो है 50 लीटर खैर गाड़ी फ्रेंश किया था अब हम लोग जो है सिता मोटरवे की तरफ ही जा रहें तो गाड़ी थोड़ी सी अब हम स्पीड पर कर लेंगे तरह असी की तक ले जाएंगे यहां तक ही मैं गट्टा ठीक है आपने को क्या जल्दी हम रहां आराम से सफर करने वाले बंदे हैं हम लोग ह एवरिज बता भी क्या देरी है जिस तरह की मेरी ड्राइविंग है 16.5 हॉंडा के बारे में सबसे प्लास पॉइंट यही होता है कि यह गाड़ी की जो फ्यूल एकॉनमी है वह बहुत अच्छी होती है लॉंग में शेहर में भी नौ-दस देती है हाँ अगर तेज चलाओग जबाए मेरा महरान का एक्सपीरियंस है सारे एक्सपीरियंस है महरान के तो बहुत जएदा है और अल्टों में मैंने काफी सफर किया बड़ी गड़ी पे पहली दफा़ जा रहा हूं कि थोड़ा सा मुझे मेरे साथ फैमली होगी तो उदर मैं वीडियो नहीं बना सकूंग लेकिन जहां तक हम बनाएंगे तब तक गाड़ी को एक्राइब करें गाड़ी को मज़ा भी आरा चलाने का का फी ज्यादा इंजॉय भी मैं कर रहा हूं इसको ले जी हमारा मोटर वे इंटरचेंज जो है वह आ चुका है यह मने पूल क्रॉस करना है और साथ ही मोटर इंट नहीं बहुता ही में आज़ते हैं आगी कंछी यह घ्यूट से चलाथा हूं उर वैसे लिया यह से उपर ।पर नहीं गाड़ी है पितσιक मैं चलाई तो मॉटरवेव तो वो चीज जो हमने सिविक के बारे में सुनी हुई है कि अगर आप इसको पैयार से मोटरवे पे चला है मतब प्यार से यह नहीं कि तुछी प्याद ही चला लो मतब यह अभी 95 पे मेरी आइवरेज है मैं आपको ऐसे बता रहा हूं ठीक है 120 की निवा बाद कर रहा है तो यह आपको वाकी बड़ी अच्छी आवरेज देती है मीटर चेक कर लें 17.2 पे आ रहा है यह 17 था भी थोड़ी दर पहले 17.2 पे हो गया और गाड़ी की यही स्पीड है मोटरवे के उपर न तो इंजोईंग बड़ी गाड़ी को मददा कर रहा है मैंने सुना था ग्रेंडी शा इसलां दे मूर्ज नहीं है वरना अच्छे तड़े परागो बड़ी कड़ी है थे कड़ी आपने तो अगे निगल जान इन परस्वर में यह बस मैं जब सिटी पे था लिटरली मेरी सिटी जो थी वो पूरी ऐसे हुई थी और महरान भी महरान आपको पता उत्तों ही हलकी हो टेस्ट में भी पास है बाकी यह उनोन रंगां तो कोई मस्टा नहीं मौजें करने तो कोई इशु नहीं है अपा चिल करकर जाना है अपा अगिड़ा किसी को कुई कप जितना है अपा राम में जा रहे है अपनी नपे स्पीड ही सही है अपा नो बहुत अच्छी एकॉनमी आ रही है स्तारा सड़े स्तारा देगटी सड़ी पहुंची है चिल मौल मिठे चौल एसी चल रहे है इस चीज़ के जल्दी आराम से जाओ आराम से आओ सफर मेशा एंजॉय करना चाहिए मैंने कौन से जागे को गोल्ड मेडल जीत लेना है गाड़ी की जो एवरेज है ना सब्सक्राइब तो यह आपको अठारा तक ले जाएगी तो विच इस अमेजिंग गाड़ी जो बारा साल पुरानी और इतनी कमाल के अब मुझे पता लगए इतनी तेज क्यों है इसको लोग इतना ज्यादा क्यों पसंद कर रहे हैं यूज मार्किट के अंदर स्पैशली ज कि लोगों के ओपर फ्यूल एकॉनमी बहुत अच्छी आती है लोगी मसाजिंग वाली मोटर वे खता होगी है और अब आगी यह नीद वाली मोटर वे आप यहां पर बोर्ड नजर आ रहा है यह चेक कर लें इसलामाबाद लोर अपा मोड़ना है खब पे अगे खड़े अब यह तो बहुत है यहां पर जो आटा है स्याल मोट का इंटर जाना थोड़ी दियर के लिए कोशिश की ए सोने के लिए कि बार बार कोई बासा आगा फाल बजा देती थी फिर उड़ जाता था क्वे में नीन बहुत आ रही ती 15-20 मिनट मैंने तो देटा मैंने का चलो इ अब यहां से मारा ट्रैवलिंग का जो है वां सो पंदरा किलोमेटर गाड़ी चल चुकी है और अबी रेंज जो देह रहा है वो 114 किलोमेटर की है एवरेज 15-20 पर लाइफ में ज्यादा दे रहा है यह बड़ी देर पर यहां पर स्ट्रक है गाड़ी की मैं आपको वापस पहुंच रहे हैं जी हमने अपनी गाड़ी का टेश भी काफी कर रही है काफी ज्यादा इप्रेस की है इस गाड़ी के मामले में जारी बाद अगर आपने थोड़ी अराम से चलानी तो अच्छी मिलेगी उसकी रीजन यह है कि मैंने गाड़ी को चैन्वे से उपर न को फिर्णा बाना वालिए गुव इतनी अची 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 आवरी दे सकती है यह सीटी भी इतनी अची अची निदे शपी आपना है मतलग ऑनमेटिक कॉस्टने गाड़ी जो है उसके साब से गर देख जाय तो यह अची जबर दस्त है मतलब इंप्रेसिव अगर आप सौ ब बड़ी हो, कम्फर्टेबल है, बंदर थकता भी जल्दी नहीं है, अब एक्सपरिमेंट के देखें, पहला एक ट्रिप्ता इस गड़ी उबर, मुझे पहली दफा मैं इस गाड़ी हो लॉंप लेगे हैं, और अप्रॉक्सिमेटली मेरी गाड़ी मेरी गाड़ी चल चुकी है, और अबी तक फ्यूल की, अगर मैं अबरेज भी निकालों तो मेरे ख्याल है, मैंने अभी इस में तक्रीबें पेट्रॉल जो है, बंदर शोला जार का टलवा है, उस साबसे अभी मैंने इसको शेहर में भी जूज किया थे, एक दिन पहले मैं फैमिली के साथ, तो उधर भी लगाते हैं, फिर कुछ काम है, मुझे वहां पर हमने जाना है, वहां से फ्री होते हैं, फिर इंशालला गर वापस पहुंचेंगे दोबारा,